जीवन बहुत खूबसूरत है, लेकिन फिर भी कभी कभी इसमें कुछ न कुछ समस्याएँ आती रहती हैं। तो समस्याओं के निवारण के लिए, अपने जीवन में खुशियों के प्राप्त के लिए आप सभी लोग चींटियों को, छोटे जीवों को, चींटों को गुड़ और आटे, पंजीरी, जो भी समझ में आए, लड्डू, मीठी पदार्थ, कुछ न कुछ खाना पीना चिड़ियों को भी देते रहना चाहिए। ये सारी चीज़ें जब हम करते रहते हैं तो हमारा जीवन प्राकृतिक रूप से, सहज रूप से अच्छा हो, होता रहता है। बहुत सारे ज्योतिषी लोग कहते हैं ना कि आपके ग्रह खराब हैं, राहु, केतु, शनि, नाना प्रकार की चीज़ें बताते हैं। इन सब का भी एक बहुत सुंदर उपाय होता है कि छोटे जीवों की सेवा, क्योंकि आप जानते हैं कि प्रकृति में, यूनिवर्स में जब हम सबको खुश रखने का प्रयास करते हैं तो यूनिवर्स भी हमें खुश रखता है। आपके जो दुख है, मानसिक क्लेश खत्म हो जाएंगे। देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि मानसिक क्लेश खत्म हो जाए। दूसरे कहते हैं ना कि सभी जीवों में परमात्मा का निवास है। तो जब भगवत गीता भी कहती है, ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति, भगवान सभी प्राणियों के हृदय में निवास करते हैं। तो आप देखिए कि जब सभी प्राणियों के हृदय में निवास करते हैं तो छोटे छोटे जीव हैं, इनकी जब आप सेवा करेंगे तो परमात्मा प्रसन्न होंगे। कहते हैं नर सेवा नारायण सेवा, ये बहुत अच्छा है। बाइबल भी कहती है कि भाई अगर आप गरीबों की सेवा करते हैं, उनको खाना खिलाते हैं, तो समझो आपने भगवान की सेवा कर लिया। तो भाई अगर गरीबों की सेवा करना भगवान की सेवा है, तो ये जो प्रकृति के जीव हैं इनकी सेवा करना भी परमात्मा की ही सेवा के बराबर है। अर्थात जब हम इनकी सेवा करते हैं तो परमात्मा हमारे ऊपर प्रसन्न होते हैं। जो सृष्टि का संचालक है वो आपकी झोली को खुशियों से भर देता है। तो आप सोचिए, जब सृष्टि के संचालक को ही आप प्रसन्न कर रहे हैं और कहते हैं ना कि हर जीव में परमात्मा का निवास है, तो आपके भीतर भी है, और आपने इस चीज़ को समझा तो एक बहुत बड़ी बात है। कहते हैं ना कि ध्यान से बढ़ाकर बढ़कर कोई ता तप दान पुण्य नहीं है। और जब आप अपने में स्थित हो गए तो उससे बड़ा आनंद का कोई अवसर नहीं है। तो अपने में स्थित होने के लिए सभी जीवों को अपने जैसा समझना पड़ेगा। आपने देखा होगा कि संत ज्ञानेश्वर जी कुत्ते को रोटी खिलाने के लिए घी भी लेके दौड़ रहे थे कि भाई तू वैसे बिना घी की रोटी क्यों खा रहा, हम घी भी लगाएंगे। तो आप देखिए, जो ज्ञानी लोग होते हैं वो वास्तव में बहुत बड़े एक आध्यात्म की चरम सीमा पर पहुंचे हुए लोग होते हैं। अब कुत्ते को भी घी लगी रोटी खिलाने से क्या तात्पर्य है कि हर जीव में परमात्मा है और उनकी सेवा करना हमारा परम धर्म है। आपने सुना होगा एक कहानी के एक संत के घर चोर घुस आए। अब चोर बेचारा परेशान था, लेकिन संत जी ने कहा, भाई देखो तुम आए हो तो तुम्हारी क्या सेवा करूं, जो कहो ले जाना हो सो ले जाओ, और कम पड़े तो उसका भी मैं प्रबंध करूं। तो बेचारा चोर भी पानी पानी हो गया, लेकिन वो संत की महानता देखिए, वो सब में परमात्मा ही देख रहे हैं। तो तात्पर्य है कि छोटे छोटे जीवों की सेवा हम सभी करें और इस ब्रह्मांड को खुशियों से भरपूर करें। बदले में आपको भी खुशियां मिलेंगी, आप भी प्रसन्न रहेंगे। और कहते हैं कि दान देने से ही धन भी बढ़ता है, तो अगर धन भी वृद्धि करना चाहते हैं तो इससे भी बड़ा सुअवसर कोई नहीं है कि आपके धन में भी वृद्धि होगी। जितना अधिक धनी होना चाहेंगे उतने दान करिए लोगों की, गरीब लोगों की मदद करिए, तो आप स्वस्थ प्रसन्न तो रहेंगे ही रहेंगे, आपके धन में भी वृद्धि होगी। तो कितना अच्छा काम है। इसलिए सबको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, ओम।